दोस्तों, मेरा नाम मनीषा भरानी है और easy snacks recipes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही tasty और easy चटनी मेयो डीप सिखाने वाली हूँ। आप ये डिप को इंडियन नहीं तो वेस्टर्न स्टार्टर के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही tasty और डिलीशियस है। तो चलिए चटनी मेयो डीप बनाना शुरू करते हैं। डिप बनाने के लिए मैंने एक बोल ले लिया है और उसके अंदर मैं वन फोर्थ कप मेयोनीज डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पे जो प्लेन मेयोनीज आती है उसी का उपयोग किया है। जो पचास एम एल का मेजरिंग कप है वो नाप से मैंने वन फोर्थ कप मेयोनीज लिया है। मैंने एक टेबलस्पून सैंडविच का जो चटनी आता है वो लिया है। ये चटनी थोड़ा स्पाइसी होने की वजह से मैं इसमें एक टेबलस्पून ही डालने वाली हूँ। चटनी का नाप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब मैं दोनों सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। दोस्तों, ये डिप बहुत ही tasty लगता है। आपने अगर इसे सैंडविच में या तो रोटी पे भी लगा के खाया तो ये बहुत ही tasty लगता है। अब मैं इसमें एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ खीरा डाल देती हूँ। खीरा जैसे ककड़ी भी कहा जाता है वो मैं डाल देती हूँ। एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ गाजर। अब मैं सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेती हूँ। दोस्तों, ये डिप बनाने की सामग्री लगभग हमारे घर पे आसानी से मिल जाती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। मैं कई बार इस डिप के अंदर चीज़ स्प्रेड भी डालती हूँ, उससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। सैंडविच की चटनी काफ़ी फ्लेवरफुल होती है, इसीलिए हमें इसमें कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा चटनी मेयो डीप बनके तैयार है। इसे मैं अभी सर्व कर लेती हूँ। आप इसे कोई भी इंडियन स्टार्टर नहीं तो वेस्टर्न स्टार्टर के साथ सर्व कर सकते हैं। मेरे घर में कई बार ये जो सॉल्टेड बिस्किट आते हैं उसके साथ भी मैं इसे सर्व करती हूँ, या तो मैं कई बार ब्रेड के क्रूटॉन्स बनाती हूँ उनके साथ भी मैं सर्व करती हूँ। चटनी मेयो डीप बनके तैयार है। दोस्तों, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। और इसी प्रकार की यूनिक रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।